हेलो friends, मैं हूं बबली, आपका स्वागत करती हूं अपने चैनल babli pandey kitchen में।
friends, आज मैं सेजवान फ्राइड राइस की ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिसे आप कभी भी घर में आसानी से बना सकते हैं, वो भी रेस्टोरेंट स्टाइल। और ये इतना टेस्टी बनता है कि जो भी खाएगा उंगलियां चाटता रह जाएगा। और इस रेसिपी की खास बात यह है कि इसके साथ किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, इसे आप ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं। तो आइए बिना देर किए झटपट बनाना शुरू करते हैं सेजवान फ्राइड राइस। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन भी दबाएं और उसके साथ आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, तो सबसे ऊपर वाला ऑल वाला टच करें जिससे कि मेरे वीडियो के सारे नोटिफिकेशन आपको मिल सके। सेजवान फ्राई राइस बनाने के लिए सबसे पहले हम चावल बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने 1 कप Basmati rice लिया है और कोई नॉर्मल rice भी आप ले सकते हैं, लेकिन इससे बनाने से थोड़ा देखने में अच्छा लगता है, बड़ा-बड़ा दाना होता है इसलिए। तो सबसे पहले चावल को दो बार साफ़ पानी से धो के पानी को ड्रेन कर लेंगे और इसके बाद एक बर्तन में मैंने पानी गर्म होने के लिए रखा है। इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून नमक, 1 teaspoon cooking oil. Oil डालने से चावल अलग-अलग रहता है, चिपकता नहीं है। और जैसे ही पानी उबलना शुरू हो जाएगा इसमें हम ये चावल ऐड करेंगे जो हमने धो के रखा था। और मीडियम फ्लेम पे इसे हमें ओपन ही पकाना है, कवर नहीं करना है। और friends, इसे हमें 80% ही कुक करना है। तो बीच-बीच में एक दो बार चेक करते रहें। अभी टोटल 6 से 7 मिनट हो गया है। एक दो मिनट के लिए और पका लेंगे। तो टोटल यहाँ पे 8 से 9 मिनट हो चुका है और देख सकते हैं इसका दाना और भी ज़्यादा फूला फूला सा हो गया है। इसको भी चेक कर लेंगे। तो ये देखिए, ये मैश हो जा रहा है, लेकिन पूरी तरह से मैश नहीं हो रहा है। ये 80% ही कुक किया है। फ्लेम को ऑफ करेंगे और तुरंत इसको छान लेंगे। छानने के बाद एक थाली में इसको फैला लेना है। friends, हम 80% इसलिए कुक करते हैं कि चावल बनाने के बाद ये गर्म होता है और ये कुक होता रहता है, तो जो कसर है वो भी हो जाएगा ठीक। और चावल को फ़ैन के नीचे हम रख के ठंडा कर लेंगे। यहाँ पे एक पैन गरम करेंगे और इसमें हम डालेंगे 2 टेबल स्पून cooking oil. Oil जैसे ही गर्म हो जाएगा, 8 से 10 बारीक कटा हुआ लहसुन डाल के 1 मिनट के लिए भून लेंगे। 1 मिनट के बाद ही यहाँ पे हाफ कप हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज। इसे भी हल्का सा सॉफ्ट होने तक भून लेना है और इस रेसिपी में शुरू से लास्ट तक फ्लेम मीडियम टू हाई ही रखना है। 1 मिनट प्याज जब भून जाए, यहाँ पे हम डालेंगे हाफ कप बारीक कटा हुआ carrot, half cup beans, half cup boil sweet corn, 1/4 cup मैंने लिया है green capsicum, 1/4 cup ही Red capsicum, 1/4 cup ही yellow capsicum भी मैं डाल रही हूँ। कलरफुल देखने में थोड़ा अच्छा लगता है, लेकिन आपके पास जो भी कैप्सिकम है आप डाल सकते हैं। और यहाँ पे कैबेज भी आप बारीक काट के डाल सकते हैं इसमें। सारी सब्जियों को 3 से 4 मिनट के लिए भून लेना है। अच्छी तरह से नहीं पकाना है, सॉफ्ट नहीं करना है। friends, इसका क्रंचीनेस बना रहना चाहिए, तभी अच्छा लगता है। कोई भी चाइनीज़ रेसिपी जब हम बनाते हैं उसे हाई फ्लेम पे बनाते हैं कि थोड़ा सा वो क्रंची लगता है, तभी अच्छा लगता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने 3 से 4 मिनट इसको पका लिया है। अब इसमें हम कुछ सॉस ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ 1 teaspoon soya sauce, 1 teaspoon tomato sauce, 1 teaspoon vinegar, इससे थोड़ा सा खट्टापन आता है, 1 teaspoon chilli sauce, green या रेड कोई भी डाल सकते हैं। और यहाँ पे मैंने लिया है 2 टेबल स्पून सेजवान सॉस। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है इसी रेसिपी में, इस तरह का कोई भी आपको मार्केट में मिल जाएगा। अगर इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ डालेंगे 1 टीस्पून नमक। सॉस में भी नमक होता है तो हिसाब से ही डालें। और इन सारी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिला लेंगे। यहाँ पे सब्जियों में अच्छे से सॉस मिल चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे rice. तो rice जो हमने पहले ही बना के ठंडा करके रख लिया था वो ऐड करेंगे। और friends देखिए, एक एक दाना अलग-अलग है चावल का, तो हमें सेजवान फ्राई राइस के लिए इसी तरह का rice चाहिए। तो पहले ही आप बना के उसको रख लें और अच्छे से हल्के हाथों से इसको मिलाना है कि चावल टूटे ना। तो इसको अच्छे से मिला लेंगे। सब कुछ अच्छी तरह से मिलाने के बाद आप देख सकते हैं कलर बहुत ही ज़्यादा सुंदर आया है। और लास्ट में इसमें हम डालेंगे half teaspoon black pepper powder, इससे बहुत ही ज़्यादा स्वाद बढ़ जाता है। इसको भी एक बार मिला लेंगे। तो friends आप देख सकते हैं कलरफुल सब्जियों के साथ कितना सुंदर लुक आया है और एक एक चावल अलग-अलग है। तो बस इसी तरीके से आपको भी सेजवान फ्राई राइस बनाना है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है और इसके साथ किसी भी चीज़ की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही बहुत टेस्टी लगता है। और यहाँ पे लास्ट में अगर आपको मिल जाए तो स्प्रिंग onion कट करके डाल दें। मैं यहाँ पे फ्रेश धनिया पत्ता डाल रही हूँ। और अब गर्मा गर्म हम इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। ये लीजिए friends, देख सकते हैं एक एक चावल अलग-अलग, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हमारा सेजवान फ्राई राइस बनके तैयार है। तो ये restaurant style schezwan fried rice कभी भी बना के सर्व करिए। और अगर रेसिपी पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए। फिर से मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।